दोस्तों, स्वागत है आप सभी का संकल्प के YouTube channel Edu Sankalp पे। मैं कुणाल बांसल एक बार फिर हाजिर हूं आपके सामने एक नई वीडियो के साथ। आज हमारी वीडियो का टॉपिक है time and work, और time and work सीरीज में आज हमारा सेकंड लेक्चर होगा दोस्तों। इससे पहले जो हमने वीडियो बनाई थी time and work की, उसमें हमने फर्स्ट टाइप डिस्कस की थी जिसमें हमने वर्किंग टुगेदर वाले क्वेश्चंस देखे थे। और आज की जो टाइप है सेकंड टाइप, उसमें हम रिमेनिंग work वाले क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे दोस्तों। मैं आपको पूरा कॉन्सेप्ट समझाऊंगा और साथ में tricks भी बताऊंगा कि हमने कैसे एक लिमिटेड टाइम में इस तरह के रिमेनिंग work वाले क्वेश्चंस को करना है। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं आज की वीडियो, जिसमें हमारा पहला क्वेश्चन आ रहा है जी, ए और बी इंडिविजुअली कोई काम कर रहे हैं जी, कितने कितने टाइम में, 18 और 24 दिन में। ए को अकेला करेगा तो 18 दिन चाहिए, बी अगर अकेला करेगा तो कितने दिन चाहिए, 24 दिन। स्टार्ट वो एक साथ करते हैं जी, और 8 दिन के बाद ए काम छोड़ के चला जाएगा। ठीक है जी, स्टार्टिंग एक साथ हुई और ए ने 8 दिन के बाद काम छोड़ दिया। तो हमें यह बताना है कि बचा हुआ काम है, रिमेनिंग work है, वो बी कितने टाइम में खत्म करेगा। अब देखिए दोस्तों, सबसे जरूरी है यहाँ पे अब अगर हमें टाइम निकालना है, टाइम कैसे निकलेगा, work अपॉन एफिशिएंसी। ये मैंने पिछली वीडियो में भी आपको बताया कि work और एफिशिएंसी को डिवाइड करने पे टाइम आता है। ठीक है, तो हमें दो चीजें कैलकुलेट करनी पड़ेंगी, एक तो टोटल work कितना बचा, मतलब काम कितना करना है, और जिसने वो काम करना है उस बंदे की एफिशिएंसी। सबसे पहले work निकालेंगे। work निकालने के लिए क्या करना होता है हमें, एलसीएम। ए और बी का टाइम जो गिवन है, ए कितने दिन में कर रहा है, 18 दिन में, बी कितने दिन में कर रहा है, 24 दिन में। तो इन दोनों वैल्यूज का हम क्या करेंगे, एलसीएम। 18 और 24 का एलसीएम कितना आएगा, 72। तो ये हमारे लिए टोटल work आया दोस्तों। ठीक है, अब यहां से ए और बी की दोनों की इंडिविजुअल एफिशिएंसी, ए की एफिशिएंसी कितनी बनेगी, 72 बाई 18 करके 4 यूनिट, और बी की एफिशिएंसी कितनी बनेगी, 72 बाई 24 करके 3 यूनिट। ये दोनों की इंडिविजुअल एफिशिएंसी है। अगर वर्किंग टुगेदर हैं दोनों, तो दोनों एक साथ एक दिन में कितना काम करेंगे जी, 7 यूनिट। ठीक है, अब क्वेश्चन क्या बोलता है कि दोनों शुरुआत एक साथ करेंगे और 8 दिन एक साथ ही काम करेंगे, तो एक दिन में दोनों जन ए और बी मिलके कितना काम करते हैं जी, 7 यूनिट। तो 8 दिन के अंदर, ठीक है जी, मतलब एफिशिएंसी 7 यूनिट है और टाइम उनका कितना है, 8 दिन। तो एफिशिएंसी इंटू time work हो जाता है जी, कितने यूनिट काम कर लेंगे वो, 56 यूनिट्स। आउट ऑफ 72 यूनिट्स 56 यूनिट काम उन्होंने कर लिया जी। तो रिमेनिंग work कितना हुआ हमारे लिए, रिमेनिंग work आया दोस्तों हमारे लिए 72 में से हम 56 को माइनस करेंगे तो रिमेनिंग work हमारे लिए बचा जी 16 यूनिट।
अब 16 यूनिट काम कौन करेगा? बी, क्योंकि ए काम को छोड़ के जा चुका है, तो हमें बी का टाइम पता करना। तो टाइम कैसे निकलता है? Work अपॉन एफिशिएंसी। अब work कितना है? 16, और बी की एफिशिएंसी कितनी है जी? 3, ठीक है जी। तो सोलह बटे तीन मतलब के five whole one by three days, इतने दिन और चाहिए बी को काम खत्म करने के लिए। करेक्ट आंसर क्या हुआ हमारे लिए? Option number 2। आइए दोस्तों एक और क्वेश्चन ट्राई करते हैं इस तरह का। ए कोई काम कितने दिन में कर रहा है? 12 दिन में। बी वही काम कितने दिन में कर रहा है? 18 दिन में, ठीक है जी। एक साथ वो कितने दिन काम करते हैं जी? 2 दिन के लिए, और उसके बाद ए काम को छोड़ के जा रहा है, ठीक है। हमें ये बताना है कि बी रिमेनिंग work कितने टाइम में करेगा। सेम कॉन्सेप्ट है, तो सबसे पहले टोटल work, टाइम हमें गिवन है, ए का कितने दिन गिवन है जी? 12 दिन, और बी का टाइम हमें कितना गिवन है? 18 दिन। सबसे पहले इन दोनों का एलसीएम, 12 और 18 का एलसीएम बनता है 36। तो ये हमारे लिए क्या हुआ जी? टोटल work हो गया 36 यूनिट्स। तो यहाँ से ए की एफिशिएंसी कितनी बनती है? 3 यूनिट, और बी की एफिशिएंसी कितनी बनती है? 2 यूनिट, और टुगेदर एफिशिएंसी दोनों की कितनी बनती है जी? 5 यूनिट। अब क्वेश्चन क्या कहता है कि स्टार्टिंग एक साथ करते हैं और 2 दिन वो काम करेंगे, तो 2 दिन के अंदर दोनों जन मिलके कितना काम कर लेंगे जी? एक दिन में कर रहे हैं 5 यूनिट, तो 2 दिन में कितना करेंगे? 10 यूनिट। तो आउट ऑफ 36 10 यूनिट काम खत्म हो चुका है। तो रिमेनिंग work कम कितना बचा हमारे पास? अब रिमेनिंग काम हमारे पास है जी 36 में से 10 काम हो गया, बचा कितना? 26 यूनिट। अब ये 26 यूनिट काम कौन करेगा? बी, क्योंकि ए काम छोड़ के जा चुका है। तो बी का टाइम हमें कैलकुलेट करना है। Time is equal to work upon efficiency. Work कितना है जी? 26, और बी की एफिशिएंसी कितनी है? 2। तो कितने दिन लगे जी बी को बाकी काम करने के लिए? 13 दिन। तो करेक्ट आंसर हमारे लिए क्या होगा जी? Option number 4। एक और क्वेश्चन ट्राई करते हैं दोस्तों। ए और बी इंडिविजुअली कितने कितने दिन में काम कर रहे हैं जी? 6 और 12 दिन के अंदर, ठीक है। सात एक साथ शुरुआत करते हैं, पर ए 3 दिन बाद काम छोड़ के चला जाएगा। तो हमें ये बताना है कितना टोटल टाइम चाहिए काम खत्म करने के लिए। अब इस क्वेश्चन में हमें क्या कैलकुलेट करना है? टोटल टाइम, मतलब पहले दो जो 3 दिन है वो भी और बाद में जो लगा टाइम वो भी। तो सेम कॉन्सेप्ट फॉलो करेंगे। सबसे पहले टोटल work, ए कितने दिन में कर रहा है जी? 6 दिन में, बी कितने दिन में कर रहा है? बारह दिन में, ठीक है। सबसे पहले एलसीएम, एलसीएम कितना बना? बारह। तो ये हमारे लिए टोटल वर्क हो गया दोस्तों। अब यहाँ से हम क्या कैलकुलेट करेंगे? इनकी एफिशिएंसी। ए की एफिशिएंसी कितनी बनी? दो यूनिट, और बी की एफिशिएंसी कितनी बनी दोस्तों? एक यूनिट। तो गैदर एफिशिएंसी दोनों के मिला के कितनी आ रही है हमारे पास? तीन यूनिट। <coughs> अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन एक साथ शुरुआत करेंगे और तीन दिन बाद ए छोड़ेगा, मतलब पहले तीन दिन, फर्स्ट थ्री डेज की अगर हम बात करें तो पहले तीन दिन ए एंड बी दोनों लगे हुए हैं, तो दोनों मिलके तीन दिन में कितना काम करेंगे? Three into three nine units, ठीक है जी। अब कितना काम बचा जी हमारे पास? रिमेनिंग कितना है अब? रिमेनिंग है बारह में से नौ खत्म हो गया जी, तीन यूनिट बचा है। अब ये तीन यूनिट काम बी को खत्म करना पड़ेगा क्योंकि ए जा चुका है जी, ठीक है। तो बी कितना टाइम कंज्यूम करेगा जी उसके बाद? वर्क अपॉन एफिशिएंसी, वर्क कितना अब हमारे पास? तीन यूनिट, और बी की एफिशिएंसी कितनी है? वन यूनिट। तो बी को तीन दिन और चाहिए जी खत्म करने के लिए। तो अब टोटल टाइम कितना बन गया हमारे लिए? तीन दिन उन्होंने एक साथ काम किया जी, तीन बी को अकेले करना पड़ेगा, तो total time taken is equal to six days. तो करेक्ट आंसर क्या हुआ? ऑप्शन नंबर थ्री। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ए कोई काम, ए एंड बी मिलके कोई काम थर्टी डेज में कर रहे हैं, बी एंड सी मिलके वही काम चौबीस दिन में कर रहे हैं, एंड सी एंड ए मिलके कोई वही काम बीस दिन में कर रहे हैं। हमें ये बताना है कि उन्होंने दस दिन पहले एक साथ काम किया तीनों ने, उसके बाद बी और सी छोड़ के चले गए, तो बताओ ए बचा हुआ काम कितने टाइम में करेगा। अगेन सेम कॉन्सेप्ट का क्वेश्चन, सबसे पहले हम कैलकुलेट करेंगे यहाँ पे टोटल वर्क। तो सबसे पहले एलसीएम, ए और बी कितने दिन में कर रहे हैं जी? तीस दिन में। बी और सी मिलके कितने दिन में कर रहे हैं जी? चौबीस दिन में। एंड सी एंड ए मिलके कितने दिन में कर रहे हैं जी? बीस दिन में। तो सबसे पहले इन तीनों का एलसीएम, इन तीनों का एलसीएम बनेगा वन ट्वेंटी। तो ये हमारे पास टोटल वर्क आया। तो यहाँ से एफिशिएंसी, ए प्लस बी की एफिशिएंसी चार यूनिट, बी प्लस सी की एफिशिएंसी पाँच unit, and A plus C की एफिशिएंसी छः यूनिट। अगर मैं इन तीनों को प्लस करूंगा तो ये आ जाएगा twice of A plus B plus C is equal to fifteen units. तो यहाँ से A plus B plus C की वैल्यू कितनी आई जी? साढ़े सात यूनिट।
मतलब A plus B plus C एक दिन में मिलके कितना काम करते हैं जी? साढ़े सात यूनिट। अब क्वेश्चन क्या बोलता है, उन तीनों ने एक साथ दस दिन काम किया, तो दस दिन के अंदर तीनों मिलके कितना काम कर सकते हैं जी? हमें पता है कि एक दिन के अंदर वो साढ़े सात यूनिट कर सकते हैं, तो दस दिन के अंदर कितना करेंगे? साढ़े सात इंटू दस मतलब के सेवेंटी फाइव यूनिट काम करेंगे वो दस दिन के अंदर। अब रिमेनिंग work, रिमेनिंग work कितना है अब दोस्तों हमारे लिए? 120 यूनिट टोटल था, 120 यूनिट टोटल है, उसमें से 75 यूनिट हो चुका है, कितना बचा? 45 यूनिट। अब ये 45 यूनिट्स कौन करेगा जी? सिर्फ ए, क्योंकि सी जा चुका है, ठीक है जी। अब देखिए हमें यहाँ पे ए की एफिशिएंसी पता होनी चाहिए। अब देखिए ध्यान से, A plus B plus C की एफिशिएंसी दोस्तों कितनी हमने कैलकुलेट की थी? साढ़े सात यूनिट, ठीक है। और यहाँ पे बी प्लस सी कितना काम कर सकते हैं इसमें से? पाँच यूनिट, तो ए की एफिशिएंसी कितनी आएगी? ठीक है जी, ढाई यूनिट। एफिशिएंसी ऑफ ए कितनी आएगी दोस्तों? ये मैंने पिछली वीडियो में भी इस तरह के क्वेश्चंस हमने किए थे। तो साढ़े सात माइनस पाँच कितनी आती है ए की एफिशिएंसी? 2.5 यूनिट, ठीक है। अब हमें कैलकुलेट करना है time, time is equal to work upon efficiency. Work कितना है जी? 45, और एफिशिएंसी ए की कितनी है जी? 2.5। तो कितने दिन में करेगा जी? 18 दिन। तो बचा हुआ काम ए कितने दिन में खत्म करेगा जी? 18 दिन के अंदर। करेक्ट आंसर हुआ हमारे लिए ऑप्शन नंबर वन। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन। ए कोई काम 24 दिन में, बी कोई काम 9 दिन में, सी कोई काम 12 दिन में। बी एंड सी स्टार्ट करेंगे और उसके बाद तीन दिन बाद वो छोड़ देंगे जी काम को। हमें बताना है बचा हुआ काम ए कितने दिन में करेगा। अब ये क्वेश्चन दोस्तों मैं आपके लिए छोड़ता हूँ, सेम कॉन्सेप्ट का क्वेश्चन है, इसका आंसर आप हमें कमेंट सेक्शन के थ्रू बताइए। फिलहाल नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट टाइप चलते हैं जी। नेक्स्ट टाइप क्या बोल रहा है देखो, ए एंड बी कोई काम 28 एंड 35 डेज में कर सकते हैं रिस्पेक्टिवली, ठीक है जी। मतलब ए अगर अकेला करेगा तो कितने दिन में करेगा? 28 दिन में करेगा। बी अगर अकेला करेगा तो कितने दिन में करेगा? 35 डेज में करेगा। अब शुरुआत एक साथ करते हैं पर ए कुछ टाइम बाद काम को छोड़ देता है जी। हमें ये नहीं बताया गया कि कितने टाइम बाद छोड़ता है, बट ये जरूर बताया गया कि बी ने बचा हुआ काम 17 डेज में खत्म किया। अब ये उल्टा क्वेश्चन है जो पिछली टाइप हमने डिस्कस की दोस्तों, उसमें हमें ये बताया गया था कि शुरुआत एक साथ करके कोई बंदा कितने दिन बाद काम छोड़ेगा। अब इसमें क्या है कि ये बताया गया कि बचा हुआ काम कितने दिन में खत्म होगा, हमें ये बताना है कि ए कितने दिन बाद छोड़ के गया।
अब ये टाइप के क्वेश्चन को मैं आपको दो तरीके से समझाऊँगा दोस्तों। सबसे पहले मैं आपको बिल्कुल बेसिक से समझाऊँगा ये क्वेश्चन कैसे चल रहा है, उसके बाद ट्रिक बताऊँगा, ट्रिक के साथ आप क्वेश्चन को और भी जल्दी कर पाएँगे। तो देखिए ध्यान से कैसे है। पहले बेसिक फॉर्मूला करते हैं जी, बेसिक तरीका। हमारा बेसिक तरीका क्या है, सबसे पहले हम work निकालेंगे। ए कितने टाइम में करता है जी, 28 दिन में। बी कितने टाइम में करता है, 35 डेज। इन दोनों का एलसीएम 28 और 35 का एलसीएम बनता है 140 यूनिट। तो यहाँ से ए की एफिशिएंसी कितनी बनती है जी, 5 यूनिट, और बी की एफिशिएंसी कितनी बनती है, 4 यूनिट। ठीक है, अगर टुगेदर एफिशिएंसी देखें, टुगेदर एफिशिएंसी दोनों की कितनी बनती है, 9 यूनिट। ठीक है जी, तो ये तो हो गया यहाँ तक हमारा सिंपल कॉन्सेप्ट। अब स्टार्टिंग एक साथ हुई, एक कुछ टाइम बाद छोड़ के चला गया, बचा हुआ काम बी खत्म करेगा 17 डेज में। अब ये क्वेश्चन हम उल्टा स्टार्ट करेंगे दोस्तों, पीछे से आएँगे। ठीक है जी, स्टार्ट करेंगे लास्ट 17 डेज की बात करें सबसे पहले, ये उल्टा चलेगा दोस्तों सारा क्वेश्चन। लास्ट 17 डेज, लास्ट 17 डेज में कौन काम करेगा जी, सिर्फ बी काम करेगा। तो मतलब 17 डेज में कितना काम होगा जी, बी की एफिशिएंसी 4 यूनिट है, 17 उसकी एक दिन, सॉरी 17 डेज उसने काम किया, तो 4 दिन में ये कितना काम कर लेगा, 68 यूनिट काम कर लेगा। ठीक है जी, तो रिमेनिंग work कितना है अब हमारे पास, रिमेनिंग work है दोस्तों 140 माइनस 68 विच इज 72 यूनिट्स। ठीक है जी, अब 72 यूनिट्स जो रिमेनिंग work है दोस्तों, ये काम स्टार्टिंग से ए और बी ने एक साथ किया होगा। ठीक है जी, तो हम यहाँ पे टाइम निकालेंगे, ठीक है, ए और बी का टुगेदर। ठीक है, work कितना है 72, ए और बी ने मिलके ये काम किया तो ए और बी की टुगेदर एफिशिएंसी कितनी निकाली थी हमने, 9 यूनिट, तो 72 बाय 9 कितना हुआ, 8 डेज। इट मींस कि ए और बी ने पहले 8 दिन एक साथ काम किया, उसके बाद ए छोड़ के चला जाता है, बाकी बचा हुआ काम बी खत्म करेगा जिसके लिए उसको 17 दिन और लगेंगे। तो हमें क्वेश्चन ये पूछा गया था ए कितने टाइम बाद छोड़ के गया, तो ए कितने टाइम बाद छोड़ के गया जी, जितने दिन उन्होंने एक साथ काम किया, उसके बाद वो जा चुका है, तो आंसर क्या होगा हमारे लिए, 8 डेज। तो correct answer is option number C. तो ये था दोस्तों बेसिक तरीका इस क्वेश्चन को करने का। ठीक है, अब आइए दोस्तों देखते हैं कि इसमें ट्रिक के साथ हम क्वेश्चन को कैसे करेंगे। इस टाइप के क्वेश्चन को जहाँ पे हमें ये बोला जाता है कि कोई बंदा काम खत्म होने से एक्स डेज पहले या वाई डेज पहले छोड़ के जाता है, तो उस तरह के क्वेश्चन में हम डायरेक्ट ट्रिक भी लगा सकते हैं। अब वो ट्रिक क्या है ये देखते हैं।
हमारा यहाँ तक तो दोस्तों क्वेश्चन सेम ही है, हमने टोटल work निकाला, एफिशिएंसी निकाल ली, ठीक है। अब हमें ट्रिक में करना क्या है, हमें ये देखना है कि कौन सा बंदा काम छोड़ के जा रहा है, ठीक है। अब इस क्वेश्चन में कौन काम छोड़ के जा रहा है, ए, ठीक है। तो ए जो छोड़ के जा रहा है काम, उसका काम <coughs> कैलकुलेट करेंगे जितने दिन का रिमेनिंग टाइम है। अब रिमेनिंग टाइम कितना है जी, 17 डेज। तो हम 17 डेज का ए का work निकालेंगे, तो 17 इंटू फाइव, क्योंकि ए की एफिशिएंसी कितनी है, 5 यूनिट, तो 85 यूनिट्स ए के अकॉर्डिंग बनते हैं 17 डेज की। तो इस 85 यूनिट्स को हम टोटल work में क्या करेंगे, ऐड। तो जो हमारा टोटल work था वो कितना था, 140, उसमें ये 85 हम ऐड करेंगे तो उसके अकॉर्डिंग हमारा जो टोटल work बनेगा जी वो कितना बनेगा, 225 यूनिट, ठीक है। ये हमारा टोटल work बनेगा। अब, अब इसको अगर हम कैलकुलेट करें 225 यूनिट, ये कितने दिन में होगा डायरेक्टली ए और बी की एफिशिएंसी के अकॉर्डिंग, work अपॉन एफिशिएंसी। अब work हमारे लिए कितना है 225 और टुगेदर एफिशिएंसी कितनी है 9, तो इसको हमने कैलकुलेट किया नाइन टू ज़ा एटीन, ट्वेंटी फाइव डेज, मतलब जो कंप्लीट टाइम लगेगा वो 25 दिन है। पर पूछा ये गया कि ए कितने दिन बाद गया, तो आ, इसमें से 25 में से आखिरी 17 डेज सिर्फ बी ने काम किया, तो उसमें से वो माइनस करेंगे, कितने दिन बचे हमारे पास, 8 दिन। मतलब ए कितने दिन बाद काम छोड़ के गया जी, 8 दिन के बाद। तो बस ये हमें दोस्तों याद रखना है इस तरीके में कि यहाँ पे हमने क्या करना है, जो बंदा छोड़ के जाएगा, ठीक है, उसका रिमेनिंग डेज का हमें work निकाल के टोटल में ऐड करना है और उसके बाद टुगेदर एफिशिएंसी के साथ डिवाइड करेंगे, हमें टोटल टाइम मिल जाएगा काम खत्म होने। आइए और ट्राई करते हैं इसी ट्रिक को फॉलो करते हुए नेक्स्ट क्वेश्चन ट्राई करते हैं सेम। अब देखिए ए कोई काम कितने दिन में कर सकता है, 45 डेज में, और बी कितने दिन में कर सकता है, 40 दिन में। शुरुआत एक साथ करते हैं पर ए छोड़ के जाएगा कुछ टाइम के बाद, ठीक है, और बचा हुआ काम कौन करेगा, बी करेगा, कितने दिन में, 23 डेज में। तो हमें बताना है ए ने कितने दिन बाद काम छोड़ा। तो सेम क्वेश्चन, सबसे पहले टोटल work एलसीएम के अकॉर्डिंग ए की 45 डेज है, बी का 40 डेज है, तो इन दोनों का एलसीएम अगर हम कैलकुलेट करें तो कितना बनता है, 360। तो यहां से ए की एफिशिएंसी हमें कितनी मिलती है, 8 यूनिट, और बी की एफिशिएंसी कितनी मिलती है, 9 यूनिट। टुगेदर एफिशिएंसी दोस्तों कितनी बनती है दोनों की मिला के 17 यूनिट। अब ट्रिक के अकॉर्डिंग अगर हम चलें तो हमें क्या करना है, जो बंदा काम छोड़ के जा रहा है <coughs> उसका रिमेनिंग डेज का हमें work निकालना है। अब यहाँ पे ए काम छोड़ के जा रहा है तो ए का रिमेनिंग डेज कितने हैं, 23। तो 23 डेज का हम कैलकुलेट करेंगे 8 इंटू ट्वेंटी थ्री। तो 8 इंटू ट्वेंटी थ्री हमने कैलकुलेट किया, ये कितना बनेगा जी यहाँ पे 184 यूनिट्स। ठीक है, तो इसको हम टोटल वर्क में ऐड करेंगे, 360 प्लस 184। ठीक है जी, तो ये कितना बनेगा दोस्तों 544 यूनिट्स। अब यहां से हम क्या कैलकुलेट करेंगे नेक्स्ट स्टेप में, time. Time is equal to work upon efficiency. Work कितना अब हमारे लिए 544 और टुगेदर एफिशिएंसी कितनी है 17। तो 17 टू ज़ा, 17 थ्री ज़ा 51, 3 4 17 टू ज़ा 34। तो टोटल टाइम हमें लगा दोस्तों 32 डेज। ये टोटल टाइम आया। हमें बताना क्या है कि ए कितने दिन बाद छोड़ के गया। अब इन 32 डेज में से आखिरी 23 डेज सिर्फ बी वर्किंग है, तो वो 23 हम इसमें से माइनस करेंगे, कितना बचा 9। इसका मतलब ए कितने दिन बाद काम छोड़ के गया दोस्तों, 9 दिन बाद। तो करेक्ट आंसर हुआ हमारे लिए ऑप्शन नंबर 2। आइए और क्वेश्चन ट्राई करते हैं इसी के बेस पे। अब क्या बोल रहा है, ए कोई काम कितने दिन में कर सकता है, 18 दिन में। बी कोई काम कितने दिन में कर सकता है, 12 दिन में। स्टार्टिंग एक साथ हुई और बी काम छोड़ के गया 3 दिन पहले काम खत्म होने से, काम खत्म होने से 3 दिन पहले बी काम छोड़ के गया। ठीक है, हमें ये बताना है टोटल कितने टाइम में काम हुआ। अब इसमें हमें सिर्फ टोटल टाइम बताना है दोस्तों, तो ये और भी आसान हो जाएगा हमारे लिए। ठीक है, तो सबसे पहले हम निकालेंगे टोटल वर्क। वो उसके लिए हमें क्या चाहिए, एलसीएम। तो ए का 18 दिन है, बी का कितना है जी 12 दिन, तो इन दोनों का एलसीएम कितना बनता है 36 यूनिट्स। तो यहाँ से ए की एफिशिएंसी कितनी बनती है 2 यूनिट, और बी की एफिशिएंसी कितनी बनती है 3 यूनिट, और टुगेदर एफिशिएंसी कितनी बनती है 5 यूनिट। ठीक है, अब नेक्स्ट स्टेप, बी छोड़ के गया जी कितने दिन पहले, 3 दिन पहले, मतलब हमें बी का काम ऐड करना पड़ेगा 3 दिन का काम। तो बी एक दिन में 3 यूनिट काम करता है और 3 दिन का ही हमें उसका काम ऐड करना है, तो कितना काम ऐड कर दूंगा 9 यूनिट। तो अब हमारे लिए टोटल वर्क कितना हो जाएगा 36 plus 9 is equal to 45 unit. अब 45 यूनिट टोटल वर्क है, हमें टाइम कैलकुलेट करना है, वर्क अपॉन एफिशिएंसी। वर्क हमारे लिए कितना है 45, एफिशिएंसी हमारे लिए कितनी है 5, डिवाइड करने पे कितना मिला 9 दिन। Correct answer is 9 days. आइए और ट्राई करते हैं दोस्तों। ए कोई काम इंडिविजुअली 20 दिन में कर रहा है, बी वही काम इंडिविजुअली 30 दिन में कर रहा है। ठीक है, एक साथ काम शुरू कर रहे हैं, उसके बाद बी काम छोड़ के जा रहा है जी, और ए ने बचा हुआ काम कितने दिन में खत्म किया जी, 10 दिन के अंदर खत्म किया। ठीक है, तो बी ने कितना टाइम काम किया। तो अगेन सिमिलर क्वेश्चन, ए 20 दिन, बी तीस दिन। एलसीएम साठ, ए की एफिशिएंसी तीन यूनिट, बी की एफिशिएंसी दो यूनिट, टुगेदर एफिशिएंसी पाँच यूनिट, ठीक है जी। अब <coughs> कौन काम छोड़ के गया? बी। और कितने दिन पहले? दस दिन पहले, क्योंकि आखिरी दस दिन सिर्फ ए ने काम किया, तो बी का हम दस दिन का काम निकालेंगे। दस दिन में वो कितना काम कर सकता है? बी ट्वेंटी यूनिट्स काम कर सकता है, तो ये ट्वेंटी यूनिट मैं प्लस कर दूंगा टोटल work के अंदर, तो सिक्सटी प्लस ट्वेंटी कितना हो गया? एटी। तो यहां से हमारे पास टोटल टाइम आएगा, total time is equal to work upon efficiency. अब हमारा work कितना है? अस्सी यूनिट, एफिशिएंसी कितनी है जी हमारी, दोनों के मिला के पाँच, तो टोटल टाइम हमें चाहिए सोलह दिन, ये हमारा टोटल टाइम है। पूछा क्या गया? <coughs> बी ने कितने दिन काम किया। अब देखो सोलह में से आखिरी दस दिन सिर्फ ए वर्किंग है, तो वो दस दिन मैं निकाल दूंगा, बचे कितने? छह दिन। तो मतलब बी सिर्फ कितने दिन काम करेगा? छह दिन काम करेगा। आइए next question, A and B कोई काम कितने कितने दिन में कर रहे हैं दोस्तों? नौ दिन और अठारह दिन में, ठीक है जी। एक साथ वो काम शुरू करते हैं, पर काम खत्म होने से तीन दिन पहले ए काम छोड़ के जाएगा। हमें बताना है काम कितने टाइम में कंप्लीट होगा। अब ये दोस्तों क्वेश्चन मैं आपके लिए छोड़ता हूं, सेम कॉन्सेप्ट का क्वेश्चन है, आंसर कैलकुलेट कीजिए और आंसर हमें कमेंट सेक्शन में बताइए। नेक्स्ट, ए एंड बी मिलके कोई काम कितने दिन में कर सकते हैं दोस्तों? तीस दिन के अंदर। उन्होंने कितने दिन काम किया? बीस दिन काम किया, उसके बाद बी ने काम छोड़ दिया, ठीक है। आफ्टर अनदर ट्वेंटी डेज ए ने बचा हुआ काम भी खत्म कर दिया, ठीक है। तो बताना है ए अगर अकेला वो सारा काम करेगा तो कितने दिन में करेगा। अब दोस्तों इस तरह के क्वेश्चन को बहुत आसानी से हम पांच से छह सेकंड में कर सकते हैं रेशियो मेथड से। आइए देखें कैसे। अब देखो ए एंड बी कोई काम कितने दिन में करते हैं जी? टोटल काम तीस दिन में, जिसमें से बीस दिन का काम उन्होंने खत्म कर लिया। इसका मतलब ए एंड बी के लिए रिमेनिंग जो काम है वो कितने दिन का है? दस दिन का। ए एंड बी के लिए जो रिमेनिंग काम है वो कितने दिन का है दोस्तों? दस दिन का। अब इसमें से बी तो भाग गया, ठीक है जी, बचा कौन? ए। ए ने अब सिर्फ ए ने वही काम जो बचा हुआ काम है कितने दिन में खत्म किया? बीस दिन में, ठीक है। तो हमें यहां से रेशियो मिली ए प्लस बी की और ए के टाइम की, ठीक है। मतलब जो काम ए एंड बी मिलके दस दिन में कर सकते हैं वही काम ए सिर्फ बीस दिन में करेगा। तो हमें बताना है ए पूरा का पूरा काम कितने दिन में करेगा। अब देखो दोस्तों ए एंड बी मिलके पूरा काम तीस दिन में कर सकते हैं।
तो ए अकेला उसका डबल हो जाएगा क्योंकि 10 का डबल है जी यहाँ पे 20, तो 30 का डबल कितना हो जाएगा? 60 दिन। सिंपल। तो आंसर हमारे लिए क्या हुआ? ऑप्शन नंबर टू। बहुत आसान है, रेशियो की ट्रिक यूज करेंगे दोस्तों इसमें, ठीक है, बहुत आसानी से हम इस क्वेश्चन को कर सकते हैं। आइए और ट्राई करते हैं। क्या बोल रहा है, ए एंड बी मिलके कोई काम कितने दिन में करते हैं जी? तीन दिन के अंदर करते हैं, ठीक है। शुरुआत वो एक साथ करते हैं, but after two days B left the work. दो दिन काम करने के बाद बी भाग गया, ठीक है। अब जो काम बचा हुआ है उसको ए खत्म करेगा कितने दिन में? दो और दिन लगा के। तो हमें बताना है बी अकेला कितने दिन में कर सकता है। तो अगेन सिमिलर टाइप का ही क्वेश्चन है। अब देखिए दोस्तों, टोटल काम है तीन दिन का, जिसमें से ए एंड बी ने कितने दिन काम किया दोस्तों? दो दिन। मतलब ए एंड बी के लिए फिलहाल कितने दिन का काम बचा हुआ है? एक दिन का काम, ठीक है जी। तीन में से दो दिन उन्होंने कर लिया तो एक दिन का काम बचा हुआ है। अब इसी काम को अगर ए अकेला करेगा तो वो कितने दिन लेगा? दो दिन लेगा। मतलब जिस काम को ए एंड बी मिलके एक दिन में करते हैं उसी काम को बी ए अकेला कितने दिन में करेगा? दो दिन में। तो अगर हम टोटल work की बात करें, टोटल work ए तीन दिन, ए एंड बी मिलके कितने दिन में करते हैं? तीन दिन में। तो उसके अकॉर्डिंग ए अकेला इसको कितने दिन में कर सकता है? छह दिन। रेशियो वन टू की है, ठीक है। तो यहाँ से हमें ए एंड बी का टाइम भी पता चल गया और ए का टाइम हमें अब कैलकुलेट करना बी। तो सबसे पहले यहाँ से work निकालेंगे, ठीक है। ये हमारे पास डेज हैं, तो इन दोनों का एलसीएम तीन और छः का एलसीएम कितना होता है? छः। तो यहाँ से ए एंड बी की एफिशिएंसी कितनी बनती है टुगेदर? दो यूनिट, और ए अकेले की एफिशिएंसी कितनी बनती है? एक यूनिट। तो ए एंड बी मिलके दो यूनिट करते हैं, जिसमें से ए कितना काम करता है? एक यूनिट। तो बी की एफिशिएंसी कितनी आई दोस्तों? वन यूनिट माइनस ए। तो बी की एफिशिएंसी हमें पता चली, तो बी कितना टाइम लेगा? Work अपॉन एफिशिएंसी मींस छः दिन, ठीक है जी, छः दिन में वो काम कर सकते। <coughs> नेक्स्ट, ए एंड बी कोई काम कितने कितने दिन में कर रहे हैं जी? बीस दिन और बारह दिन में इंडिविजुअली, ठीक है जी। ए बीस दिन में, बी बारह दिन में। स्टार्टिंग ए करता है अकेला और चार दिन बाद बी उसको ज्वाइन करता है जब तक काम कंप्लीट नहीं होगा। हमें बताना है कितने दिन काम चला, ठीक है। तो सबसे पहले निकालेंगे टोटल work. ए बीस दिन में कर रहा है, बी बारह दिन में कर रहा है। इन दोनों वैल्यूज का एलसीएम बनता है सिक्सटी। साठ यूनिट हमारे लिए टोटल काम हो गया, जिसमें ए की एफिशिएंसी कितनी बनती है? तीन यूनिट, और बी की इंडिविजुअल एफिशिएंसी कितनी बनती है जी? पांच यूनिट, ठीक है। अब देखो इसमें भी वही ट्रिक हम इंप्लीमेंट कर सकते हैं जो हमने पहले सेकंड टाइप क्वेश्चन में की, जहां जो बचा हुआ टाइम है उसमें काम उसका काम कैलकुलेट करके टोटल में ऐड करते थे। अब इसमें क्या है, ए ने शुरुआत अकेले की है और चार दिन बाद बी ज्वाइन करता उसको, मतलब पहले जो चार दिन हैं उसमें कौन काम कर रहा है, सिर्फ ए, बी तो उस टाइम पे नहीं है। तो हम क्या करेंगे, बी का चार दिन का काम टोटल वर्क में ऐड कर देंगे, ठीक है जी। तो बी का चार दिन का काम कितना बनेगा, ट्वेंटी यूनिट्स। तो इसको हम टोटल वर्क में ऐड करेंगे, सिक्सटी प्लस ट्वेंटी कितना हो गया, एट्टी यूनिट्स। अब ये एट्टी यूनिट्स का हमें टाइम पता करना है, कितना time, time is equal to work upon efficiency. तो वर्क हमारे लिए अब कितना है, अस्सी यूनिट, और जो टुगेदर एफिशिएंसी है दोनों की वो कितनी है, आठ यूनिट। अस्सी बटे आठ किया तो कितने दिन काम चला दोस्तों, दस दिन का। तो आंसर हमारे लिए क्या हुआ, टेन डेज, फर्स्ट ऑप्शन। आइए next question, A man and a boy can complete a work together in 24 days. If for the last 6 days man alone does the work, then it is completed in 26 days. How long the boy will take to complete the work alone? ठीक है जी, एक मैन और एक बॉय मिलके कोई काम करेंगे तो 24 दिन में कर सकते हैं। कहते अगर आखिरी के छह दिन, आखिरी के छह दिन सिर्फ मैन काम करे तो काम कितने दिन में खत्म हो रहा है जी, 26 दिन में। अब देखो जी ध्यान से, 26 दिन में से आखिरी 6 दिन कौन काम कर रहा है, सिर्फ मैन। इसका मतलब पहले 20 दिन जो काम हुआ वो दोनों ने एक साथ किया, ठीक है जी। तो हमें बताना है बॉय कितने टाइम में वो काम खत्म कर सकता है। अब देखो टोटल मैन और बॉय का अगर टाइम देखें 24 दिन का गिवन है हमें, इस 24 दिन में से, ठीक है, पहले 20 दिन तो वो एक साथ काम करेंगे, तो 24 में 20 दिन का काम तो खत्म हो चुका है, रिमेनिंग काम अब देखो कितने दिन का बचा मैन और बॉय का, 4 दिन का। अब मैन और बॉय मिलके ये काम 4 दिन में कर सकते हैं, उसकी बजाय मैन अगर अकेला काम कर रहा है उसको इसी काम के लिए कितने दिन चाहिए, 6 दिन चाहिए, ठीक है जी। जो काम मैन और बॉय मिलके 4 दिन में कर रहे हैं वही काम बचा हुआ मैन कितने दिन में कर रहा है दोस्तों, 6 दिन के अंदर कर रहा है। हमें बताना है पूरा कंप्लीट काम अगर सिर्फ बॉय करेगा, ठीक है। तो यहाँ से हम टोटल वर्क का निकाल लेते हैं। टोटल वर्क मैन और बॉय ने कितने दिन में करना था, 24 दिन में। तो मैन अकेला टोटल काम कितने दिन में कर सकता है जी, 36 डेज। रेशियो मैच कर रही है हमारी, ठीक है जी। यहाँ पे ये 6 गुना हो गया तो ये भी 6 गुना हो जाएगा। अब हमें पता चल गया दोनों का टाइम, तो यहाँ से हम इनका एलसीएम लेके टोटल वर्क निकालेंगे। हमारे लिए वर्क कितना आएगा, 70।
टू यूनिट्स, ठीक है। 72 यूनिट्स टोटल work है, जिसमें मैन और बॉय की एफिशिएंसी कितनी आ रही है, तीन यूनिट, और मैन की एफिशिएंसी कितनी आ रही है, दो यूनिट। तो इसका मतलब बॉय की एफिशिएंसी कितनी हुई दोस्तों, एक यूनिट। बॉय एक दिन में एक यूनिट ही कर पाएगा, ठीक है। तो टाइम हमें कैलकुलेट करना है, work अपॉन एफिशिएंसी। Work कितना हमारे लिए 72, एफिशिएंसी उसकी कितनी है एक, तो कितने डेज लगे उसको, 72 डेज लगे काम करने के लिए। तो करेक्ट आंसर हमारे लिए क्या हुआ, option number one. <clears throat> Next, ABC मिल कोई काम कर रहे हैं, ए इंडिविजुअली कितने दिन में कर रहा है, दस दिन में, बी कितने दिन में कर रहा है, बारह दिन में, सी कितने दिन में कर रहा है, पंद्रह दिन में। शुरुआत एक साथ करते हैं, बट ए काम छोड़ के जाएगा पांच दिन पहले, काम खत्म होने से पांच दिन पहले, और बी भी काम छोड़ के जाएगा two days after A left, जिस दिन ए छोड़ के गया उसके दो दिन बाद। मतलब देखो, अब ए छोड़ के गया था काम खत्म होने से पांच दिन पहले, दो दिन बाद बी भी छोड़ गया, मतलब सॉरी हाँ बी भी छोड़ गया, तो बी तीन दिन पहले गया, इसका मतलब, ठीक है। हमें बताना टोटल कितना टाइम। अब इसमें भी वही ट्रिक यूज करेंगे जो हम यूज करते आ रहे हैं पहले। सबसे पहले हम निकालते हैं टोटल work. ए टेन डेज में कर सकता है, बी बारह दिन में कर सकता है, सी पंद्रह दिन में कर सकता है। एलसीएम दोस्तों कितना बनेगा इनका, साठ यूनिट। तो यहां से ए की एफिशिएंसी दोस्तों कितनी बनती है, छह यूनिट, बी की एफिशिएंसी कितनी बनती है जी, पांच यूनिट, और सी की एफिशिएंसी कितनी बनती है, चार यूनिट। अगर एक साथ काम करें ए बी सी तो कितना काम करेंगे, पंद्रह यूनिट काम करेंगे, ठीक है जी। अब हमें करना क्या था, हमें ये देखना अब कौन कौन छोड़ के जा रहा है काम। एक तो ए छोड़ के जा रहा है, एक बी छोड़ के जा रहा है। अब देखो ए कितने दिन पहले छोड़ के गया, पांच दिन, तो ए का पांच दिन का काम, पांच इंटू छह कितना हो गया, तीस। और बी कितने दिन पहले छोड़ के गया, तीन दिन पहले, क्योंकि ए के दो दिन बाद ही निकला है, तो तीन दिन का बी का काम कितना होगा दोस्तों, पंद्रह। तो ये जो काम है ये मैं टोटल work में ऐड कर दूंगा। तो अब मेरे लिए work कितना होगा, सिक्सटी प्लस फोर्टी फाइव मतलब एक सौ पाँच यूनिट। ये मेरे लिए टोटल work होगा। अब हमें टाइम कैलकुलेट करना है, time is equal to work upon efficiency. Work हमारे लिए अब कितना है, एक सौ पाँच, तीनों के मिला के एफिशिएंसी कितनी है, पंद्रह, डिवाइड किया कितना आ गया, सात दिन। तो कितने दिन में काम खत्म हो जाएगा दोस्तों, सात दिन के अंदर काम खत्म।
आइए नेक्स्ट क्वेश्चन। ए कोई काम दस दिन में कर रहा है, बी वही काम पंद्रह दिन में कर रहा है, सी वही काम बीस दिन के अंदर कर रहा है। ए एंड सी शुरुआत करते हैं, दो दिन काम करेंगे, उसके बाद ए को रिप्लेस कर देगा बी, मतलब ए की जगह पे कौन आएगा, बी। तो बताओ टोटल कितना टाइम लगा काम करने के लिए। अब सिंपल कॉन्सेप्ट, सबसे पहले टोटल वर्क, ए कितने दिन में कर रहा है, दस दिन, बी कितने दिन में कर रहा है, पंद्रह दिन, सी कितने दिन में कर रहा है, बीस दिन। तीनों का एलसीएम, तीनों का एलसीएम कितना बनेगा दोस्तों, साठ यूनिट। यहां से ए की एफिशिएंसी छह यूनिट, बी की एफिशिएंसी चार यूनिट और सी की एफिशिएंसी तीन यूनिट। ठीक है, अब शुरुआत कौन कर रहा है दोस्तों, ए एंड सी। ठीक है जी, तो ए एंड सी से शुरुआत करते हैं। ए एंड सी ने कितने दिन काम किया, दो दिन। तो दो दिन के अंदर ए एंड सी मिलके कितना काम कर सकते हैं, छह प्लस तीन नौ, एक दिन में, तो दो दिन के अंदर कितना हो गया, अठारह यूनिट। ठीक है, अब साठ यूनिट टोटल था जिसमें से अठारह यूनिट काम हो चुका है, तो बचा कितना, रिमेनिंग हमारे लिए कितना, साठ में से अठारह खत्म, बचा हमारे लिए फोर्टी टू यूनिट्स। अब ए को रिप्लेस कर दिया किसने, बी ने, ए की जगह पे बी आ गया, तो अब कौन कौन काम करेगा, B and C, B and C working है जी अब। ठीक है, बचा हुआ काम बी एंड सी ने खत्म करना है। अब टाइम कितना लगेगा इनको, time is equal to work upon efficiency. काम कितना है हमारे लिए अब 42। बी एंड सी की टुगेदर एफिशिएंसी दोस्तों कितनी बनती है, चार प्लस तीन सात यूनिट। इनको छह दिन और लगेंगे काम करने के लिए। तो हमें चाहिए था total time, all together time, तो टोटल टाइम हमारे लिए कितना होगा दोस्तों, छः, तीन दिन उन्होंने पहले, दो दिन पहले उन्होंने काम किया, छह दिन इन्होंने काम किया, टोटल कितना लग गया हमारे लिए, आठ दिन। तो करेक्ट आंसर क्या हुआ, ऑप्शन नंबर फोर, एट डेज। आइए next question. A and B कोई काम बारह दिन में कर सकते हैं, बी एंड सी वही काम सोलह दिन में कर सकते हैं। ए ने कितने दिन काम किया उस पर पांच दिन, बी ने कितने दिन काम किया सात दिन, तो सी ने बचा हुआ काम कितने दिन में खत्म किया, तेरह दिन के अंदर। हमें बताना है कि बी अकेला कितने दिन में करेगा। ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है, ध्यान रखना ये किसी एग्जाम में आपको मिल सकता है क्वेश्चन। तो देखो कैसे करना है। अब हमें बताया गया कि ए एंड बी मिलके कितने दिन में कर रहे हैं, बारह दिन में, और बी एंड सी मिलके कितने दिन में कर रहे हैं, सोलह दिन में।
तो हम क्या करेंगे इन दोनों का एलसीएम पहले तो टोटल वर्क के लिए 48 आ गया, जिसमें ए एंड बी की एफिशिएंसी टुगेदर कितनी बनती है एक दिन की? चार unit and B and C की टुगेदर एफिशिएंसी कितनी बनती है? तीन यूनिट। दोस्तों क्वेश्चन में अंदर आगे चले तो उन्होंने ये बताया गया कि ए ने अकेले पाँच दिन काम किया, बी ने अकेले सात दिन काम किया और सी ने अकेले तेरह दिन काम किया। जबकि एफिशिएंसी जो हमें पता है वो ए एंड बी की कंबाइंड पता है, सिमिलरली बी एंड सी की भी कंबाइंड एफिशिएंसी पता है। तो हम थोड़ा सा क्या कर सकते हैं चेंज, बी के जो टोटल सात दिन हैं इसमें से पाँच दिन मैं इसको ए के साथ काम करवा लूंगा, मतलब टुगेदर, ठीक है। तो मैं अब क्या कर रहा हूं, ए एंड बी के टुगेदर कितने दिन ले रहा हूं मैं, पांच दिन, क्योंकि बी के टोटल सात दिन है तो सात में से मैं पांच एक साथ मान के चल रहा हूं, तो पांच दिन के अंदर ये कितना काम कर लेंगे, बीस यूनिट, क्योंकि दोनों मिलके एक दिन में चार यूनिट करते हैं जी, तो पांच दिन के अंदर बीस यूनिट। अब देखो ए का टाइम तो खत्म हो गया, अब बी ने टोटल सात दिन काम करना है जिसमें से उसके पांच खत्म हो चुके हैं, बचे कितने, दो दिन। अब जो बी के दो दिन पेंडिंग हैं वो मैं किसके साथ करवाऊंगा, सी के साथ, क्योंकि मुझे बी और सी की कंबाइंड एफिशिएंसी पता है। तो बी के दो दिन जो बचे वो मैं उसको कि, किसके साथ करवा रहा हूं, सी के साथ। तो बी एंड सी का हम दो दिन का काम कैलकुलेट करेंगे। यहाँ पे एक दिन में वो तीन यूनिट करते हैं, दो दिन के अंदर कितना करेंगे, छह यूनिट। मतलब के 26 यूनिट काम खत्म हो चुका है, जिसमें ए का टाइम पूरा खत्म हो चुका है, बी का टाइम भी खत्म हो चुका है और सी के दो दिन खत्म हो चुके हैं। अब सी ने टोटल तेरह दिन काम करना है, जिसमें से दो दिन उसके खत्म हो चुके हैं। कितने दिन बचे दोस्तों, ग्यारह दिन बचे, ठीक है। मतलब अब जो सी है वो बचा हुआ काम अकेला ग्यारह दिन में करेगा। अब यहां से अगर हम रिमेनिंग वर्क देखें, रिमेनिंग वर्क यहां से कितना बनता है हमारा, फोर्टी एट में से ट्वेंटी सिक्स हो चुका है, कितना बचा, बाईस यूनिट। अब ये बाईस यूनिट सी खत्म करेगा, तो सी कितना टाइम लेगा, वर्क अपॉन टाइम, टाइम हमें पता है, उसकी एफिशिएंसी आ जाएगी यहां से सी की कितनी आई दोस्तों, दो यूनिट। तो सी की एफिशिएंसी है दो यूनिट एक दिन के अंदर। हमें टाइम बताना है बी का, बी अकेला कितने दिन में कर सकता है। तो अब देखो बी एंड सी की एफिशिएंसी दोस्तों कितनी थी, तीन यूनिट, जिसमें से सी की एफिशिएंसी कितनी है, दो यूनिट। तो यहां से हम कैलकुलेट करेंगे बी की एफिशिएंसी। बी की एफिशिएंसी कितनी बनी, एक यूनिट।
तो time taken by B, time is equal to work upon efficiency, work total कितना है 48, और बी की एफिशिएंसी कितनी है एक, तो कितना टाइम लगा जी बी को खत्म करने के लिए? 48 डेज लगे। तो करेक्ट आंसर हमारे लिए क्या हुआ जी? ऑप्शन नंबर वन। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन। ए कोई काम 20 दिन में कर सकता है, बी वही काम कितने दिन में कर सकता है? 30 दिन में। सात एक साथ वो सेवन डेज काम करेंगे, उसके बाद दोनों ही छोड़ जाएँगे। अब सी ने बचा हुआ काम कितने दिन में खत्म करना है? 10 दिन के अंदर खत्म करना, ठीक है जी। तो बताओ सी अकेला पूरा काम कितने दिन में करेगा? अब देखो ध्यान से दोस्तों, ए का टाइम कितना है? 20 दिन, बी का टाइम कितना है? 30 दिन, एलसीएम टोटल वर्क आ जाएगा यहाँ से 60 यूनिट। तो ए की एफिशिएंसी तीन यूनिट, बी की एफिशिएंसी दो यूनिट, टुगेदर एफिशिएंसी दोस्तों कितनी हो गई हमारे लिए? पाँच यूनिट, ठीक है। अब अगर मैं ए एंड बी का टाइम कैलकुलेट करूँ टुगेदर तो कितना टाइम लगेगा उनको? वर्क अपॉन एफिशिएंसी बारह दिन, ठीक है। अगर ए और बी एक साथ काम करेंगे तो वो बारह दिन में काम खत्म कर सकते हैं। क्वेश्चन के मुताबिक क्या कह रहा है वो कि उन्होंने कितने दिन काम किया? सात दिन, मतलब बारह दिन उनको एक साथ लगते हैं, जिसमें से सात दिन उन्होंने एक साथ काम किया। तो ए एंड बी का काम कितने दिन का बचा जी? रिमेनिंग कितने दिन का अब उनके लिए? पांच दिन का। जो काम ए एंड बी पांच दिन में कर रहे हैं जी, वही काम करने के लिए सी को कितने दिन चाहिए दोस्तों? दस दिन चाहिए, ठीक है। तो हमें ये बताना है कि पूरा काम कितने दिन में करेगा सी। अब देखो पूरा काम ए एंड बी कितने दिन में कर रहे हैं? बारह दिन में। तो यहाँ पे सी का हम पूरा अगर कैलकुलेट करें, अब देखो पांच का डबल है जी ये दस, तो ये डबल हो जाएगा, कितने दिन में आएगा? चौबीस दिन। तो सी वही काम करने के लिए कितना टाइम खर्च करेगा? चौबीस दिन। हाँ जी, तो ये था आज का हमारा lecture time and work series में हमारा सेकंड लेक्चर, जिसमें हमने रिमेनिंग वर्क के क्वेश्चंस डिस्कस किए। मैंने आपको पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट डिटेल में भी समझाया और tricks भी आपको बताई कि आप कैसे क्वेश्चंस को आसानी से कर सकते हो, जैसे रेशियो वाली ट्रिक हो गई या रिमेनिंग वर्क वाली ट्रिक हो गई। तो आप इन क्वेश्चंस को दोबारा करके देखें, ट्राई करें, वीडियो को देखते रहें, बार-बार देखें और क्वेश्चंस को, इस तरह के क्वेश्चंस को ट्राई करें। आपके पास जो भी स्टडी मटेरियल हो आप उसमें से भी इस तरह के क्वेश्चंस को ट्राई कर सकते हैं। इस लेक्चर की जो पीडीएफ फाइल है वो मैं अपने टेलीग्राम पेज पे डालूंगा, जिसका लिंक नीचे वीडियो डिस्क्रिप्शन में गिवन है, तो आप वहां से इसके डाउनलोड भी कर सकते हैं फाइल को। तो अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो हमारी वीडियो को लाइक करें और शेयर भी करें, और आने वाली वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें। जो क्वेश्चंस मैंने आपके लिए कमेंट सेक्शन छोड़े हैं वो उसका आंसर आप हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। मिलेंगे दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत-बहुत शुक्रिया।